हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। कैसे हो आप सभी? उम्मीद करता हूँ बहुत ही बढ़िया होंगे और आप सभी मन लगाकर lt grade ki tyari कर रहे होंगे। फ्रेंड्स, आज हम पढ़ने वाले हैं जनरल स्टडीज़ का practice sets नंबर सिक्स और कोई भी डाउट आता है आप कमेंट्स जरूर कीजिए। और फ्रेंड, जो मैं आपसे क्वेश्चन पूछता हूं उसका आंसर भी आप कमेंट जरूर कीजिए। साथ के साथ आप practice sets के नोट्स बनाइए और उनको रिवाइज जरूर कीजिए। सो आइए स्टार्ट करते हैं हम अपने आज के क्वेश्चंस को। फर्स्ट क्वेश्चन है, गायत्री मंत्र का संबंध किस वेद से है? तो राइट आंसर ऋग वेद से गायत्री मंत्र का संबंध है। आप लोगों को पता होगा हिंदू धर्म के हिसाब से वेदों की संख्या चार है और वेद सबसे प्राचीन ग्रंथ हैं। वेद चार हैं, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद। ये चार वेद हुए। ये अथर्ववेद जो है वो क्या है? जादू टोने वाला वेद है। वहीं सामवेद की बात करें तो ये गायन शैली वाला वेद है। कहा जाता है कि संगीत का जनक इसी वेद से होता है, यानी कि संगीत का जनक कौन है? सामवेद। इसे आपने याद रखना है। वहीं ऋग्वेद की बात करें तो ऋग्वेद में दस मंडल हैं। कितने मंडल हैं? दस मंडल हैं ऋग्वेद में और एक हजार अट्ठाईस सूक्त हैं। कितने? एक हजार अट्ठाईस सूक्त हैं। इसे आप याद रखेंगे। गायत्री मंत्र का उल्लेख ऋग्वेद के तीसरे मंडल में है। कौन से मंडल में? तीसरे मंडल में। और इसके रचयिता किसे माना जाता है? ऋषि विश्वामित्र को गायत्री मंत्र का रचयिता माना जाता है। वहीं नौवें मंडल में देवता सोम का उल्लेख है। और दसवां मंडल वेरी इंपॉर्टेंट, कौन सा मंडल? लास्ट मंडल, दसवां मंडल सबसे बाद में जोड़ा गया दसवां मंडल। कहा जाता है कि इसी में है पुरुष सूक्त और पुरुष सूक्त में ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र का उल्लेख मिलता है पुरुष सूक्त में। यह भी आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है कि पुरुष सूक्त किस वेद में है? तो राइट आंसर ऋग्वेद में। कौन से मंडल में है? तो दसवें मंडल में। इसे भी आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हुमायूं नामा किसके द्वारा लिखी गई? तो राइट आंसर क्या होगा? गुलबदन बेगम के द्वारा हुमायूं नामा लिखा गया। अब गुलबदन बेगम कौन थी? तो गुलबदन बेगम हुमायूं की बहन थी। क्या थी? हुमायूं की बहन थी और इन्होंने लिखा हुमायूं नामा। हुमायूं नामा क्या है? हुमायूं की जीवनी। अच्छा, एक बात बताओ, कोई भी व्यक्ति अपनी जीवनी लिखता है तो उसमें वो क्या नहीं लिख सकता? तो वो अपने मरने का टाइम नहीं लिख सकता अपनी जीवनी में। बाबर ने बाबरनामा खुद लिखा है, हुमायूं नामा गुलबदन बेगम ने लिखा है। वहीं आईने अकबरी की बात करें तो वो किसने लिखी है? अबुल फजल ने। इसे भी आप याद रखेंगे। और हुमायूं की बात करें तो हुमायूं के युद्ध कौन-कौन से रहे? देवरा का युद्ध 1531 में, वहीं चौसा का युद्ध पंद्रह सौ उनतालीस में और विलग्राम युद्ध 1540 में, लास्ट युद्ध सरहिंद का युद्ध 1555 में। इसे भी आपने याद रखना है। यह हुमायूं के द्वारा लड़े गए युद्ध थे। हुमायूं की जो मृत्यु है वो कैसे हो जाती है? 27 जनवरी 1556 को दिल्ली के किले दीप पनाह के शेर मंडल, दीप पनाह के शेर मंडल पुस्तकालय से गिरकर, सीढ़ियों से गिरकर हुमायूं की मृत्यु हो जाती है। और लेन पुल ने, ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता रहा हूं आपको, लेन पुल ने कहा था कि हुमायूं जीवन में गिरते पड़ते रहे और गिरते पड़ते ही इनकी मृत्यु हो गई। यह पॉइंट आपने याद रखना है। किसने कहा था? लेन पुल ने कहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिवाजी का राज्य अभिषेक कब हुआ था? तो राइट आंसर 1674 को शिवाजी का राज्य अभिषेक हुआ था। अब शिवाजी क्यों प्रसिद्ध है? तो शिवाजी को गोरिल्ला युद्ध का जनक भी माना जाता है, इसे आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, असहयोग आंदोलन कब बंद हुआ था? राइट आंसर 1922 को असहयोग आंदोलन बंद हो जाता है, यानी कि इस पर रोक लगा दी जाती है। अब ये क्यों लगा दी गई? तो 4 फरवरी 1922, 4 फरवरी 1922 जो गोरखपुर के होंगे उनको पता होगा, उनके वहीं पड़ता है चौरी चौरा एक जगह। तो चौरी चौरा कांड के बाद 4 फरवरी 1922 को असहयोग आंदोलन को बंद कर दिया गया महात्मा गांधी के द्वारा। अब हुआ क्या था कि हिंसक भीड़ ने, जिसमें किसान भी थे, उन्होंने एक पुलिस चौकी में आग लगा दी थी, कई पुलिस वाले घायल हो गए थे। तो उसके बाद महात्मा गांधी ने इसे बंद कर दिया था, क्योंकि उन्हें लगा ये आंदोलन अब हिंसक रूप लेता जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमेरिका की खोज किसने की थी? राइट आंसर कोलंबस ने। कोलंबस ने अमेरिका की खोज की और कब की भाई? चौदह सौ बानवे में। चौदह सौ बानवे में अमेरिका की खोज हुई और चौदह सौ अंठानवे में खोज किसकी होती है? इंडिया की, यानी कि भारत की खोज हुई। और चौदह सौ अंठानवे में भारत की खोज किसने की? वास्को डी गामा ने। क्लियर है, वास्को डी गामा ने भारत की खोज की। वहीं एक क्वेश्चन और आता है यहाँ से, अल्बुकर्क। अल्बुकर्क इतिहास में फेमस क्यों है? अल्बुकर्क ब्लू वाटर पॉलिसी लेके आया था। कौन सी पॉलिसी? ब्लू वाटर पॉलिसी कौन लाया था? अल्बुकर्क। इसे भी आप याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके लिए, भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है? तो राइट आंसर समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन कहा जाता है। और समुद्रगुप्त किस वंश से थे? तो राइट आंसर ये गुप्त वंश से थे। कौन सा वंश? गुप्त वंश। और यहां से क्वेश्चन आएगा कि गुप्त वंश की स्थापना किसने की? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका? श्री गुप्त ने। गुप्त वंश की स्थापना किसने की थी? श्री गुप्त ने। समुद्रगुप्त से एक क्वेश्चन और याद रखेंगे, प्रयाग प्रशस्ति किससे संबंधित है? समुद्रगुप्त से। और प्रयाग प्रशस्ति एक रचित लेख है और इस लेख पर किसने लिखवाया था? हरिसेन ने, जो कि समुद्रगुप्त के कवि थे। इसे भी आप याद रखेंगे। वीणा वादन वाले सिक्के किसने चलवाए? तो वो भी समुद्रगुप्त ने। यह भी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। समुद्रगुप्त जो था वो संगीत प्रेमी था। क्लियर है, और बहादुर भी बहुत था भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। मोहम्मद गोरी को पहली बार भारत में पराजय का सामना कब करना पड़ा? तो राइट आंसर 1178 में पहली बार भारत में मोहम्मद गोरी को पराजय का सामना करना पड़ा था। यानी कि पाटन के शासक जो गुजरात में है, तो पाटन के शासक भीम द्वितीय पर आक्रमण किया था मोहम्मद गौरी ने और उसे बुरी तरह हार का सामना करना पड़ा था 1178 में। वहीं आपको ग्यारह सौ इक्यानवे से बता दूं कि ग्यारह सौ इक्यानवे में तराइन का पहला युद्ध हुआ, जिसमें पृथ्वीराज चौहान ने मोहम्मद गोरी को हराया था। वहीं ग्यारह सौ बानवे में तराइन का दूसरा युद्ध हुआ, जिसमें पृथ्वीराज चौहान को हार मिलती है मोहम्मद गोरी के द्वारा। यह आपके लिए इंपॉर्टेंट है। वहीं एक बात और बता दूं, मोहम्मद गोरी का एक गुलाम था। क्या था? गुलाम था, और वो गुलाम कौन था? कुतुबुद्दीन ऐबक, मोहम्मद गोरी का गुलाम था। और इस गुलाम ने गुलाम वंश की स्थापना कब की? 1206 में दिल्ली में गुलाम वंश की स्थापना की। क्लियर है? और कुतुबुद्दीन ऐबक ने क्या बनवाया? कुतुब मीनार बनवाया। ढाई दिन का झोपड़ा भी किसने बनवाया? कुतुबुद्दीन ऐबक ने। इसे भी आप याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत कब हुई? तो राइट आंसर 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत होती है। और यहाँ प्रमुख नारा कौन सा था? करो और मरो का नारा था, जिसे गांधी जी ने दिया था। यह आपके लिए वेरी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, किसने कहा था? सुभाष चंद्र बोस ने। और सुभाष चंद्र बोस गरम दल के नेता थे, यह भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुदुचेरी को किससे आज़ादी मिली थी? तो राइट आंसर फ्रेंच से। फ्रेंच से आज़ादी मिलती है पुदुचेरी को। वहीं यदि मैं पुर्तगालियों से बात करूं तो पुर्तगालियों से आज़ादी किसे मिली सबसे लास्ट में? गोवा को 1961 में। और फ्रेंच से आज़ादी पुदुचेरी को कब मिलती है? उन्नीस सौ चौवन में। क्लियर है? उन्नीस सौ चौवन में पुदुचेरी का विलय भारत में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसके द्वारा की गई? राइट आंसर स्वामी विवेकानंद के द्वारा रामकृष्ण मिशन की स्थापना की गई। और स्वामी विवेकानंद रामकृष्ण परमहंस जी के शिष्य थे, यह भी आप याद रखेंगे। साथ ही फ्रेंड्स स्वामी विवेकानंद से आपको याद रखना है कि इनका रियल नेम क्या था? नरेंद्र नाथ दत्त था। इन्होंने शिकागो धर्म सम्मेलन में अठारह सौ तिरानवे में पार्टिसिपेट किया था, यह भी आपको याद रखना है। वहां का इनका भाषण बहुत ही उल्लेखनीय है, यह इंपॉर्टेंट है आपके लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पीली क्रांति का संबंध किससे है? तो राइट आंसर तिलहन से। तेल कैसा होता है? येलो। तो येलो क्रांति का संबंध किससे हो गया भाई? तिलहन से। अंडे से कौन सी क्रांति का संबंध है? तो रजत क्रांति का। अंडा कैसा दिखता है? चांदी जैसा चमकता है। तो अंडे क्रांति से कौन संबंध है? रजत क्रांति। नेक्स्ट है पेट्रोलियम से। पेट्रोलियम से कौन सी क्रांति संबंधित है? तो काली क्रांति। पेट्रोलियम बिल्कुल काला होता है, उसको डिस्टिलेशंस मेथड के द्वारा प्यूरिफाई किया जाता है। और पेट्रोलियम किस क्रांति संबंधित है? तो काली क्रांति से। फलों की यदि हम बात करें तो सुनहरी क्रांति से, क्योंकि सुनहरी क्रांति बागवानी से संबंधित है और बागवानी में क्या उगाए जाते हैं? फल। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
हाइड्रोजन गैस की खोज किसके द्वारा की गई? तो राइट आंसर हेनरी कैवेंडिश के द्वारा हाइड्रोजन गैस की खोज की गई। अब हाइड्रोजन पर बहुत बड़ा सवाल है कि हाइड्रोजन गैस एक मेटल है या फिर non metal, but finally hydrogen gas एक नॉन मेटल है, बट इसे फर्स्ट ग्रुप में रखा गया। अब रीजन देखिए, हाइड्रोजन के पास कितने इलेक्ट्रॉन हैं? एक इलेक्ट्रॉन है और एक ही प्रोटॉन है। उसके पास एक इलेक्ट्रॉन, एक प्रोटॉन और एक इसका एटॉमिक नंबर, और न्यूट्रॉन की संख्या इसमें क्या होती है? जीरो। इसे भी आप लोग याद रखेंगे, न्यूट्रॉन कितना होगा इसमें? जीरो न्यूट्रॉन होता है। अब फर्स्ट ग्रुप में आप देखेंगे तो जितने भी एलिमेंट्स हैं उन सभी का आउटर शेल में एक ही इलेक्ट्रॉन पाया जाता है। क्लियर है? वहीं आप एटीन्थ ग्रुप में देखेंगे तो उनके जो आउटर शेल होते हैं वो कंप्लीट होते हैं। क्या होते हैं? कंप्लीट होते हैं, तो उसे कहते हैं नोबल गैस। क्लियर है? राइट आंसर यहाँ पर आपको यही याद रखना है, हाइड्रोजन गैस की खोज किसने की? हेनरी कैवेंडिश ने। वहीं यदि हम बात करें रदरफोर्ड की, तो रदरफोर्ड ने न्यूक्लियस की खोज की थी, आपको पता होगा, आपने पढ़ा भी होगा, गोल्ड फॉइल के द्वारा। और उस पर इन्होंने क्या किया था? हीलियम रेज, हीलियम कणों के द्वारा इन्होंने रदरफोर्ड ने किसकी खोज की थी? न्यूक्लियस की खोज की थी। उसका हम डिटेल एक्सप्लेनेशन देखेंगे साइंस की जब क्लासेस आपकी स्टार्ट होंगी वहां पर, तो आपको सिर्फ यही याद रखना है रदरफोर्ड ने न्यूक्लियस की खोज की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, रमन, रमन ने क्या खोज की? रमन इफेक्ट की। वहीं गोल्डस्टीन ने किसकी खोज की भाई? प्रोटॉन की। यह आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। और एक क्वेश्चन और बता देता हूं कि न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी? तो जेम्स चैडविक ने न्यूट्रॉन की खोज की थी, यह भी आप लोग याद कर लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। ग्रेफाइट किसका अपरूप है? तो राइट आंसर कार्बन का। Graphite is the allotrope of carbon, और कार्बन का ही एलोट्रोप है diamond. Diamond total internal reflection के द्वारा चमकता है, इसे भी आप याद रखेंगे। और ग्रेफाइट ऐसा एलोट्रोप जो करंट को भी पास करता है, जबकि आपने पढ़ा होगा कि नॉन मेटल करंट को पास नहीं करते, बट ग्रेफाइट करंट को पास करता है। क्लियर है? अब यहां से क्वेश्चन और बता देता हूं आपको कि सी सिक्सटी को क्या बोलते हैं, ये भी कार्बन का एक अपरूप है। सी सिक्सटी बकमिंस्टर फुलरेंस, इसे आप याद रखें, एग्जाम में बहुत क्वेश्चन आता है। सी सिक्सटी का नाम क्या है? तो बकमिंस्टर फुलरेंस। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
खैरा रोग किस फसल से संबंधित है? तो धान से संबंधित है खैरा रोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेंढक का वैज्ञानिक नाम क्या है? अब देखो भाई, सबका वैज्ञानिक नाम होता है। हम आदमी हैं, हम इंसान हैं, हमारा भी नाम क्या है? होमोसेपियन। आप लोगों का ये बायोनोमियल नेम है होमोसेपियन, बहुत को पता नहीं होगा, इस चीज को आप नोट कर ले, होमोसेपियन। और बायोनोमियल नेम का लिखना किसने सिखाया था? तो लीनियस ने। इसे भी आपने याद रखना है। लीनियस को बायोनोमियल्स नेम का जनक भी माना जाता है, टैक्सोनॉमी का जनक माना जाता है लीनियस। अब मेंढक का वैज्ञानिक नाम क्या है? राना टिग्रीना। वहीं सोलोनोमा ट्यूबरोसस, ट्यूबरोसम किसका नाम है? ये है पोटैटो का। किसका है ये? पोटैटो। इसे भी आप याद रखेंगे। वहीं नाजा, नाजा किसको बोलते हैं? कोबरा को। कोबरा जो सांप होता है उसका नाम है नाजा। और ओरियाजा स्टीवा ये किसका नाम है? राइस का, यानी कि चावल का नाम है ओरियाजा स्टीवा। वहीं आम की बात करें तो मैंगीफेरा इंडिका आम को बोलते हैं। ये सभी आपने याद करना है, कई बार क्वेश्चन आ जाता है यहाँ से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोहनजोदड़ो की खोज किसके द्वारा की गई? तो मोहनजोदड़ो की खोज किसने की भाई? राखल दास बनर्जी ने। वहीं दयाराम साहनी ने किसकी खोज की थी? हड़प्पा शहर की खोज दयाराम साहनी ने की और राखल दास बनर्जी ने मोहनजोदड़ो की खोज की। मोहनजोदड़ो को मृतकों का टीला के नाम से भी जाना जाता है और मोहनजोदड़ो और हड़प्पा सिंधु घाटी सभ्यता के दो बड़े शहर थे, इसे भी आप याद रखेंगे। सिंधु घाटी सभ्यता नगर नियोजन के लिए जानी जाती है क्योंकि सिंधु घाटी सभ्यता एक नगरीय सभ्यता थी। वहाँ के नालियाँ, रोड्स भी 90 डिग्री पर डिवाइड करते थे जैसे आज करते हैं, और इसको हम डिटेल में स्टडी करेंगे फ्रेंड्स, ऐसी बात नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आधुनिक आवर्त सारणी की खोज किसने की? तो राइट आंसर हेनरी मोजले ने आधुनिक आवर्त सारणी की खोज की। आधुनिक आवर्त सारणी किस पे डिपेंड करती है? तो आधुनिक आवर्त सारणी क्या है? एटॉमिक नंबर्स पे डिपेंड करती है। वहीं मेंडलीव ने जो आवर्त सारणी बनाई थी वो एटॉमिक वेट पर डिपेंड करती थी, उन्होंने एटॉमिक वेट के अकॉर्डिंग लगाया और मोजले ने एटॉमिक नंबर्स के अकॉर्डिंग लगाया है। वहीं डोबेराइनर की बात करें तो डोबेराइनर क्यों फेमस है भाई? तो डोबेराइनर्स ट्रायड्स लॉ के लिए फेमस है, यानी कि त्रिक सिद्धांत के लिए प्रसिद्ध है डोबेराइनर। और डोबेराइनर से आपने याद रखना है कि पहले लाइटर की खोज किसने की? डोबेराइनर ने। वहीं न्यूलैंडर्स किसके लिए फेमस है? ऑक्टेव्स लॉ यानी अष्टक सिद्धांत के लिए फेमस है न्यूलैंडर्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में ब्रिटिश राज्य के भारत के पहले वायसराय कौन थे? तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? कैनिंग। फ्रेंड्स, आप सभी ने पढ़ा होगा पहले गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल आया, फिर उसके बाद गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया बने, फिर उसके बाद वायसराय बने। तो पहले गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल कौन रहे? तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? Warren Hastings. Warren Hastings. अब एक बात बताओ मुझे, सबसे पहले गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल की ही बात क्यों होती है? क्योंकि आपको मैंने पढ़ाया है सत्रह सौ सत्तावन में बैटल ऑफ प्लासी हुई थी, वहीं से अंग्रेजों का आधिपत्य स्थापित होना शुरू हो जाता है बंगाल के ऊपर। क्लियर है? वॉरेन हेस्टिंग्स पहले गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल रहे और गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया कौन रहे? तो इस ये है लॉर्ड विलियम बेंटिक, यह भी इंपॉर्टेंट है। और साथ में आपको वायसराय तो बता ही दिया मैंने, Lord Canning. East India Company की स्टैब्लिशमेंट कब हुई थी ये बताओ आप। ईस्ट इंडिया कंपनी की स्टैब्लिशमेंट हुई थी इकतीस दिसंबर, इकतीस दिसंबर सोलह सौ को ईस्ट इंडिया कंपनी की स्टैब्लिशमेंट होती है। यह भी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। प्रसिद्ध टेनिस खिलाड़ी रोजर फेडरर का संबंध किस देश से है? यह क्वेश्चन का आंसर आपने कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है कि रोजर फेडरर का संबंध किस देश से है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो मैंने आपसे लास्ट क्लास में पूछा था, किस संशोधन के द्वारा मतदान की आयु 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दी गई? तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? इकसठवां संशोधन 1988 में किया गया। क्लियर है? इकसठवां संशोधन के द्वारा मतदान की उम्र 21 वर्ष से 18 वर्ष कर दी गई। सो गाइस, आप सभी को ये हमारा practice sets कैसा लग रहा है कमेंट्स करके जरूर बताएं। और जो क्वेश्चन मैं आपसे पूछता हूं यार उसका आंसर बताया करो, कमेंट्स किया करो और वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब कर लो फ्रेंड्स, जो भी हमारे नए व्यूवर्स हैं इस चैनल पे, और ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग शेयर करो। Thank you very much. Best of luck for your exam, best of luck for your future.